Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे चिकन करी की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेस्टोरेंट स्टाइल की बहुत ही अच्छी इसकी करी जो रहती है ना, बहुत ही अच्छी ग्रेवी रहेगी। आप ज़रूर ट्राई करना है ऐसे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैं हाफ़ के जी चिकन ले ली थी, जिसको साफ़ कर ली हूँ। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी और नमक और इसको मिक्स करके रख देंगे साइड में। दस पाँच मिनट के लिए रखेंगे, ज़्यादा देर के लिए नहीं। तो अगर टाइम हो आपके पास तो आप रख सकते हो, मेरे पास टाइम नहीं था, दस मिनट के लिए ही मैं रखी थी इसको। अब इधर ना हम मसाला ही बना लेते हैं। तो ग्रेवी के लिए जो मसाला बनाएँगे ना, तो इधर मैं दो मिर्च ले लेती हूँ। तीखा आप कम ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि और भी जो मसाला वगैरह ऐड करते हैं ना, उसमें मिर्ची होती है, तो इसलिए मैं थोड़ा हरी मिर्च कम ले रही हूँ। और इधर अदरक ले लेंगे, इसको भी हम कट कर लेते हैं। और इधर हम ले लिए थे लहसुन भी, तो ये सब लेने के बाद प्याज को भी हम इधर चार प्याज ले लिए थे, इसको भी हम कट कर लेंगे। तो इधर हमें ज़्यादा छोटे नहीं कट करना है, बड़े ही कट करेंगे हम। तो आप देखना बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी हमारी बनेगी, गाढ़ी सी ग्रेवी। थोड़ा सा प्याज अब ज़्यादा करना तो ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है। और इधर हम दो टमाटर ले लिए हैं, तो टमाटर को भी हम कट कर लेते हैं। तो ये बड़े साइज़ के टमाटर थे तो मैं दो ले ली हूँ। तो ये कट कर लेते हैं टमाटर को। तो ये हम कट कर लिए। अब इधर हम एक और मसाला बनाएँगे, जो खड़े मसाले का बनाऊँगी। तो कढ़ैया ले लूँगी, कढ़ाई में मैं डाल दूँगी खड़ी जो धनिया होती है वो, सौंफ ले लेंगे, काली मिर्च ले लेंगे और ले लेंगे जीरा, और दो से तीन ले लेंगे इधर हम मिर्च जो लाल मिर्च होती है सूखी वाली वो, लौंग ले लेंगे, काली मिर्च इलायची ले लेंगे, बड़ी वाली इलायची एक ले लेंगे और इसको हम भून लेंगे। तो ज़्यादा नहीं, बहुत जल्दी से भुन जाता है ये, हल्का भून के अब इसको हम निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम तेल डाल के सरसों का तेल डाल देंगे और इसी कढ़ाई को, कढ़ाई पे और इस गर्म होने देंगे तेल। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा ना, तो इधर हम ले लेते हैं ये अदरक लहसुन मिर्च, तो इनको भूनेंगे पहले थोड़ा सा। इनको भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। जब ये हल्का सा भुन जाएगा तो प्याज डाल देंगे इसमें। तो ये प्याज डाल देते हैं। अब इसको भी हम भूनेंगे। प्याज भी जब हल्का सा भुन जाएगा ना, तो इसमें हम टमाटर डाल देंगे। तो आप मेरे वीडियो देख सकते हो, चिकन के बहुत सारी रेसिपी मैं बताई हुई हूँ। और ये टमाटर डालने के बाद ना हमें फटाफट से नमक भी डाल देना है, जिससे बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे टमाटर हमारे। इसको मिक्स करने के बाद ढक के थोड़ा सा पका लेंगे हम।
तो ये देखिए अभी टमाटर मोटे छिलके हैं तो वो जल्दी से तो नहीं सॉफ्ट होगा, बट सॉफ्ट करना है हमें टमाटर को मतलब भुनना है अच्छे से। तो ये देखिए हो गए हैं टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं तो बस इसको हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे अब। तो ये भी हमें ठंडा करना है निकाल के, निकाल लेंगे और इनको ठंडा कर लेंगे और इसी कढ़ाई में हम ले लेंगे तेल, वापस डाल देंगे। तो थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे इधर तेल हम, अब क्योंकि मसाला भी भूनेंगे साथ में। तो ये जो हम चिकन रखे हुए थे ना नमक और हल्दी लगा के, तो बस उसको डाल देते हैं और इसको हम भूनेंगे। तो इसको डालने के बाद ना ढक के हम पकने देंगे और गैस को थोड़ा सा तेज़ ही रखना आप। तो ढक के पका लेंगे, मतलब भूनेंगे थोड़ा थोड़ा देर हम भूनेंगे। इस तरह में ना आप बहुत ही अच्छा बनता है चिकन, आप ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी। रेस्टोरेंट स्टाइल है बिल्कुल भी, ऐसा आप ज़रूर बनाना, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और जो इसकी ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये देखिए प्याज भी हमारा ठंडा हो गया है और ये मसाले भी। तो इधर हम ये क्या करते हैं, दोनों पत्ते निकाल देंगे और बाकी हम पीस लेते हैं। तो पहले तो हम ये सूखे मसाले डाल के पीसेंगे और उसके बाद इसी में अब हम डाल के ये जो टमाटर और प्याज का है ना, इसको भी पानी इसमें हम डाल के थोड़ा सा पीस लेते हैं। तो ये सारा हम डाल के, मतलब थोड़ा सा अभी बच गया है, फिर डाल के हम पीस लेंगे। तो ये देखिए पीस लिए हैं, अब इसको हम रख देंगे साइड में और इधर देख लेते हैं अपना चिकन। तो चिकन में देखो आप कितना सारा पानी छोड़ दिया है। अब इधर हम ढकेंगे नहीं, बस खोल के ही इसका पानी हमें जलाना है। तो इधर इधर पूरा पानी हमें जलाना है इस चिकन का। तो ये देखिए चिकन भी भुन गया है हमारा, मतलब पक गया है, आधा तो पक ही गया है, थोड़ा सा अभी और हम पकाएंगे। तो ये पानी आप देख रहे हो ना, इसको जलाना है हमें, पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, मतलब थोड़ा सा चल जाएगा पर ज़्यादा नहीं होना चाहिए पानी। तो ये देखिए मिक्स कर रहे हैं हम अच्छे से। अब पानी अच्छे से छोड़ दिया है, मतलब पूरा सोख लिया है पानी। अब इसमें हम मसाला जो पीसे हुए थे ना उसको हम छान के लेंगे, बिल्कुल भी मतलब वो नहीं होना चाहिए गाढ़ा, मतलब बहुत ही अच्छा स्मूथ स्मूथ हमारा जो ग्रेवी रहता है ना ऐसे बनता है। तो आप भी ज़रूर ऐसे ही ट्राई करना, बहुत ही अच्छी सी ग्रेवी बनती है ऐसे छान के अगर। तो ये देखिए कितना मोटा मोटा ये बच गया है, तो इसको हम नहीं डालेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा नमक और डाल देते हैं और ये जो पत्ते निकाले हुए थे वो भी डाल देंगे और इनको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। और इसमें अब हम डाल देंगे सूखे मसाले। तो सूखे मसाले हम ऐड नहीं किए थे तो वो डालेंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे, काश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और डाल देंगे इसमें हम गरम मसाला सॉरी डाली हूँ इसमें मैं चिकन मसाला और कसूरी मेथी डाल दी हूँ। इसको मैं अच्छे से मैश करके हाथों से और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों में और ढक के हम पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। तो ढक के हम पका लेते हैं। अब गैस को इधर मीडियम फ्लेम में ही कर देना, वरना मसाला जल जाएगा नीचे से। तो बीच बीच में ऐसे हम पकाते रहें और बीच बीच में हम मतलब देखते रहे हैं, बिल्कुल नीचे जले नहीं जिससे। तो जो हमारा चिकन है वो रेडी हो गया, मैं आपको दिखा देती हूँ। वैसे तो बहुत गर्म था, हाथों से दिखाती मैं, बट मैं आपको स्पून से थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि कितने अच्छे से हमारा चिकन पक गया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से चिकन हमारा पक गया है। गर्म है तो उसकी वजह से बन नहीं रहा था मेरे को आपको दिखाते हुए। ये देखिए कितने अच्छे से पक गया है। तो बस इसमें हम डाल देंगे अब हरा धनिया और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। तो अब निकाल लेते हैं एक बाउल में। आप भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी सा मतलब ये ग्रेवी है ना जो बहुत ही अच्छी लगती है। ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। घर वालों को भी बहुत ही अच्छी लगेगी। आप ऐसे ही बनाना, एक बार इस तरीके से बनाओगे ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी, पसंद आएगी सबको। तो I hope आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay friends, bye, take care, enjoy.